यहां मैंने Excel में एक परफॉर्मा तयार किया है अब मैं चाहता हूँ कि इस परफॉर्मा को देख तो सके कोई भी लेकिन इसमें कोई चेंजिंग न कर सके तो इसके लिए मुझे क्या करना है इसके लिए सबसे पहले मुझे इसकी सुरक्षा करनी है सुरक्षा के लिए क्या करना है सुरक्षा के लिए इसमें मुझे पासवर्ड लगाना है अब पासवर्ड कैसे लगाएंगे यदि आप जानते हैं तो बहुत अच्छा है यदि आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी शीट को जो भी आप बर क करते हैं उसको आप कैसे सुरक्षित रख सकती हैं अब आपको सबसे पहले जाना होम टेंब में जाने के बाद मैं आपको फॉर्मेट वाले ऑप्शन पर जाना है और यहां पर प्रोटेक्ट शीट वाला ओप्शन है इस पर माउस का आपको फिस्द लेप्ट बटन प्रेस करन यहां फिर से password माग रहा है तो यहां पर password फिर से type करना है वही password जो आपने पहले type किया है वही password आपको type करना है और यहां OK बटन को फिर से आप प्रेस कर देंगे अब आप इस seat में किशी प्रकार की changing नहीं कर सकते अगर आप changing करना चाहेंगे तो क्या होगा यह इस तरह से इंदर भी यही position है आप इस performance में अगर कोशिश करेंगे तो यहां भी यही position आएगी कहीं भी आप type नहीं कर सकते बस आपको एक बात याद रखनी है किसी को password नहीं बताना है यदि आपने password को बता दिया तो फिर आपका जो पॉर्पॉर्मा है सुरक्षित नहीं रहेगा उस इसके लिए आपको format वाले option पर जाना है अन protect sheet वाले option पर जाना है यहां पर आपको वही password टाइप करना है जो आपने पहले इसमें password लगाया है ओके कर दीजिए अब यहां कोई भी आप changing कर सकते हैं इस प्रकाश से जैसे भी आप changing करना चाहें यहां से changing कर सकते हैं ऐसे password हटाने पर ही आप कोई changing कर सकते हैं जब इसमें password लगा होगा तो एक शब्द भी आप इसमें type नहीं कर सकते हैं तो यह protect command आपके बहुत ही कामाने वाली है इस command का use करके आप अपने कारे को सुरक्षित रख सकते हैं आज इस वीडियो में बस इतना ही जैहिन बंदे मात्रों